ये रियर के लिए एसी वेंट मिलता है और इसके ब्लोअर को आप ऑन एंड ऑफ भी कर सकते हैं। यहाँ पे इसका भी आपको पूरा यूनिट मिल जाता है। ये रहता है यूएसबी चार्जर, ये देखिए टाइप ए पोर्ट इसमें आपको मिलता है और दूसरा आपको टाइप सी पोर्ट मिलता है और ये प्रॉपर फिट हो जाएगा। ये आप चेक कर सकते हैं, ये इस टाइप से फिट हो जाएगा। Hello viewers, welcome to another new video of technical Bhopal YouTube channel. आज हम आप सभी को बताने वाले हैं fronx का आर्मरेस्ट। पहले की वीडियो में भी हमने आपको fronx का आर्मरेस्ट बताया है, बट उस वीडियो में ना हमने आपको जो दो वीडियोस बनाई हैं उसमें यूएसबी चार्जर नहीं दिखाया था पीछे वाला, तो वो आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे कैसा यूएसबी चार्जर रहता है। और सबकी क्वेरीज थी कि जब fronx का आर्मरेस्ट हम अगर परचेज़ करेंगे तो उसके अंदर हमको यूएसबी चार्जर मिलेगा या फिर उसको हमको एडिशनली परचेज करना होगा, तो उसके बारे में भी आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं। तो चलिए मैं आपको fronx का आर्मरेस्ट दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आर्मरेस्ट ये रखा हुआ है, ये बॉक्स है। सबसे पहले तो आप बॉक्स देख लो। अगर आप इसको ऑर्डर करते हो तो ऐसे आता है fronx का आर्मरेस्ट। ये जेन्युइन आर्मरेस्ट है। इसके बाद में जब आप इसको ऑर्डर कर लेते हो तो जब आपके घर ये पहुंचेगा तो इसके अंदर से क्या कुछ आपको मिलेगा। सबसे पहले तो ये आपको एक ये पैनल मिलेगा। अब ये क्या होता है मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। पहले की वीडियो में भी मैंने दिखाया है, बट जो अभी चैनल पे पहली बार आए हैं और पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो उनको मैं एक बार दिखा देता हूँ। ये हैंड ब्रेक वाला सेक्शन होता है, यहाँ पे हैंड ब्रेक लगा होता है, तो उसके नीचे का ये पैनल होता है। तो ये ओरिजिनल पैनल है जो आपको टॉप एंड के अंदर मिलता है fronx के अंदर। तो ये पैनल आपको मिलता है। इसके बाद में इसके अंदर रखा हुआ है आर्म रेस्ट मेन, तो इसको भी हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे ये बॉक्स हमने ओपन कर लिया है और ये है इसका मेन आर्म रेस्ट। यहाँ पे देखिए आप, तो ये है fronx का आर्म रेस्ट, कुछ ऐसा दिखता है, पूरा ब्लैक बॉडी में आता है। इसके अलावा ऊपर आपको सॉफ्ट टच मटेरियल मिलता है, सॉफ्ट टच फिनिश मिलती है और ब्लैक थ्रेडिंग मिलती है। यहाँ पे ये आपको ब्लैक थ्रेडिंग मिल जाएगी। तो पूरा जो ओरिजिनल टॉप एंड में आता है ना आर्मरेस्ट, बिल्कुल वैसा ही दिखता है। इसके अलावा इसमें आपको स्लाइडिंग फंक्शन मिलता है। ये देखिए आप, ये स्लाइडिंग फंक्शन आपको इसमें मिलता है। तो आराम से आप अपने आर्म के अकॉर्डिंगली इसको एडजस्ट कर सकते हैं लॉन्ग जर्नीज में। इसके बाद में आपको यहाँ पे अंदर अच्छा खासा स्टोरेज मिल जाता है, जहाँ पे आप अपनी की फॉब्स वगैरह रख सकते हैं ईजिली, घर वगैरह की चाबी रख सकते हैं, या छोटे मोटे जो भी आपके पेपर्स वगैरह है वो भी आप इसमें रख सकते हैं ईजिली। और ये इस टाइप से बंद हो जाता है। ये जो पैनल मैंने आपको दिखाया है ये कहाँ पे लगेगा, ये लगता है इस टाइप से यहाँ पे, इस टाइप से इसकी पूरी फिटिंग आती है। और मैंने इसकी इंस्टॉलेशन वीडियो में भी आपको बताया है, अगर आपने इंस्टॉलेशन वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा, उसको जाके भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा पीछे हम आपको दिखा देते हैं, यहाँ पे आपको एसी वेंट मिलता है। ये रियर के लिए एसी वेंट मिलता है और इसके ब्लोअर को आप ऑन एंड ऑफ भी कर सकते हैं। यहाँ पे इसका भी आपको पूरा यूनिट मिल जाता है और नीचे आपको यहाँ पे एक चार्जिंग के लिए सेक्शन मिलता है। अब आप सभी के दो कमेंट्स आए थे, मतलब दो मेजर क्वेश्चन सभी ने पूछे थे कि यूएसबी चार्जर इसके अंदर मिलता है या फिर नहीं मिलता है। तो देखिए इसके अंदर यूएसबी चार्जर नहीं मिलता है, बट हमारे पास में आ चुका है यूएसबी चार्जर। अगर आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो आप ऑर्डर कर सकते हैं। ये रहता है यूएसबी चार्जर, ये देखिए टाइप ए पोर्ट इसमें आपको मिलता है और दूसरा आपको टाइप सी पोर्ट मिलता है। तो ये दो पोर्ट आपको मिल जाते हैं। तो आपके पास में अगर टाइप ए केबल है तो उसको आप चार्ज कर सकते हैं इजीली, और अगर आपके पास में आईफोन वगैरह है तो टाइप सी उसमें फिट होता है, तो टाइप सी वगैरह का भी आपको इसमें प्रोविज़न अवेलेबल होता है। ये जेन्युइन है, इस टाइप से इसकी वायरिंग लूम रहती है। ये आपको मैं दिखा देता हूँ एक बार ओपन करके भी। ये देखिए सॉकेट टू सॉकेट फिटमेंट रहती है। इसकी वायरिंग आपकी जो मेन वायरिंग हार्नेस होगी उससे होगी स्कॉच लॉक के थ्रू, और ये फिट कैसे होगा वो भी आपको दिखा देते हैं एक बार हम। ये देखिए इस टाइप से इसको लगाना है जस्ट, और ये प्रॉपर फिट हो जाएगा। ये आप चेक कर सकते हैं, ये इस टाइप से फिट हो जाएगा। एंड अंदर ये अभी मैंने लॉक नहीं किया है, ये अंदर जाके पूरा लॉक हो जाएगा और प्रॉपर फिटिंग आएगी। तो इस टाइप से आप इसको भी लगवा सकते हैं fronx के अंदर, बट ये आप ध्यान रखें कि ये अलग से आता है। इसके अलावा जो दूसरा क्वेश्चन था वो ये था, सबसे ज़्यादा कमेंट इसी का है कि जो अगर हमें जो पीछे का रियर एसी वेंट है इसको एक्टिवेट कराना है तो इसकी क्या प्रोसेस रहती है। देखिए इसकी मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ। आर्मरेस्ट जब भी इंस्टॉलर इंस्टॉल करता है तो इंस्टॉल करने के बाद में उसका काम नहीं होता है कि एसी की वो फिटिंग वगैरह करे, क्योंकि एसी का जितना भी काम होता है वो एसी वाला स्पेसिफिक पर्सन करेगा जिसने इंजीनियरिंग वगैरह कर रखी है एसी वाले फील्ड से, तो वो करेगा। क्योंकि अगर कोई भी इंस्टॉलेशन वाला अगर एसी की फिटिंग करता है तो ऐसा हो सकता है इन केस कि जो आपका पाइप वगैरह है वो प्रॉपर फिटिंग से ना लगे, कुछ प्रॉब्लम आए, मेल फंक्शन आए गाड़ी के इंजन वगैरह से, तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें कि आप जब भी फिटिंग वगैरह कराएँ तो fronx का आर्मरेस्ट कोई और फिट करेगा, और जो एसी का ये पाइप वगैरह है, ब्लोअर का पूरा सेट आता है, टी सेट आता है उसका, तो वो आप जेन्युइन परचेस करके उसको आप फिट करा सकते हैं। अगर आप हमारे पास में आते हैं, अगर आप करवाना चाहते हैं काम, तो उसमें क्या रहेगा, इंस्टॉल हम आपको करके देंगे। इसके अलावा अगर आपको इसकी जो एसी है उसको स्टार्ट कराना है तो आपकी गाड़ी का नीचे का पूरा जो डैशबोर्ड होता है ना, फ्रंट का नीचे का पूरा पार्ट ओपन होगा। इसके साथ में जो एसी का मेन पाइप आता है वो चेंज होगा, उसकी जगह पे टी जॉइंट लगेगा और वो पूरा नीचे से आके ना आपका जो पीछे का सेक्शन है वहाँ तक कनेक्ट होगा और पीछे से फिर आपकी जो एयर स्टार्ट है वो ब्लो होना स्टार्ट हो जाएगी। तो ये पूरा इसका प्रोसीजर होता है और मैंने आपको बता दिया। अगर आपको कहीं और से भी कराना है तो आप इजीली करा सकते हैं, क्योंकि जेन्युइन एसेसरी मारुति सुजुकी की आराम से मिल जाती है। तो आपको वो सारी चीज़ें परचेस करनी होगी। और अगर आपको ज़्यादा डिटेल्स चाहिए तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं दिए हुए नंबर्स पे, या फिर हम इंस्टाग्राम पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको दोनों चीज़ें मैंने बता दी हैं। एक तो मैंने आपको यूएसबी चार्जर के बारे में बता दिया है और जो रियर एसी वेंट है उसका कनेक्शन कैसे होगा वो भी बता दिया और कौन करेगा स्पेशली ये भी बता दिया है, क्योंकि आप सभी के कॉमेंट्स थे और मैसेजेस भी आ रहे थे डीएम में, तो ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। अब अगर आपका इसके अलावा कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम उसका भी रिप्लाई आपके लिए लेकर आएंगे। इसी के साथ दोस्तों वीडियो को लाइक करें, हम इंस्टाग्राम पे फॉलो करें Technical Bhopal ऑफिशियल, और मैं आपसे मिलूंगा एक और न्यू वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।